नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं S P N nine news. जहां एक तरफ Supreme Court से Delhi के मुख्यमंत्री arvind kejriwal को झटका लगा है, जहां Delhi के मुख्यमंत्री arvind kejriwal को आज भी राहत नहीं मिल पाई है, तो अब बीस अगस्त का इंतजार किया जा रहा है, जहां Supreme Court में एक बार फिर से arvind kejriwal की याचिका पर सुनवाई की जाएगी। जहां arvind kejriwal को राहत नहीं, तो वहीं तिहाड़ जेल से सत्रह महीने बाद जाकर रिहा हुए Manish Sisodia का एक ऐसा बयान जो उपराज्यपाल वीके सक्सेना पर अब भारी पड़ता हुआ नजर आ रहा है। दरअसल Delhi के पूर्व उप मुख्यमंत्री Manish Sisodia Supreme Court से उन्हें जमानत मिल जाती है, लेकिन जमानत मिलने के बाद जब देखा जाता है कि Delhi के मुख्यमंत्री arvind kejriwal तिहाड़ जेल में रहकर एक चिट्ठी लिखते हैं उपराज्यपाल वीके सक्सेना को कि उनकी जगह अब तिरंगा फहराती हुई नजर आएंगी, तिरंगा फहराने का काम कार्यालय में करेंगी आतिशी मार्लेना, आम आदमी पार्टी की मंत्री। लेकिन देखा जाए तो अब तिहाड़ जेल के अधिकारियों ने साफ तौर पर यह कहा कि arvind kejriwal ने नियमों का उल्लंघन किया है। साथ ही साथ उपराज्यपाल ने arvind kejriwal की चिट्ठी को दरकिनार कर दिया, जिसके बाद देखा जाए तो अब उपराज्यपाल के जरिए ये कहा जा रहा है कि अब तिरंगा रोपण करते हुए नजर आएंगे कैलाश गहलोत, जो आम आदमी पार्टी के तहत Delhi के परिवहन मंत्री हैं। वहीं उपराज्यपाल रहे Manish Sisodia ने खुलासा किया कि उपराज्यपाल और जिला यहाँ पर जो तिहाड़ जेल के जो प्रशासन है, जो अधिकारी हैं, जो महाठग है सुकेश, जब वो यहाँ पर एक चिट्ठी लिखता है तो इस चिट्ठी को आगे तक पहुंचाया जाता है और चिट्ठी को आगे तक पहुंचाते हुए उपराज्यपाल भी इस पर संज्ञान लेते हुए नजर आते हैं, उनके पक्ष में नजर आते हैं। जब Delhi के मुख्यमंत्री चिट्ठी लिखते हैं तो उपराज्यपाल उन पर रोक लगाने का काम करते हैं। ये एक षड्यंत्र के तहत देखा जा रहा है। उपराज्यपाल आम आदमी पार्टी की हर तमाम उन योजनाओं पर रोक लगाते हैं और arvind kejriwal के तो वैसे ही खिलाफ उपराज्यपाल दिखाई देते हैं। तो अब सीधे तौर पर देखा जाए तो उप मुख्यमंत्री रहे Manish Sisodia ने साफ तौर पर उपराज्यपाल को फटकार दिया कि आप जानबूझकर ऐसा कदम उठा रहे हैं ताकि arvind kejriwal जेल से सरकार ना चला पाएं और arvind kejriwal पर अंकुश लग सके। इस पूरे मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय, क्या फैसला सही था, चिट्ठी लिखना गलत था या फिर जानबूझकर एक षड्यंत्र था? क्या है आपकी राय इस मुद्दे को लेकर? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहें S P nine news. धन्यवाद।